इस वाले क्वेश्चन को देखो, मेटेलिक करेक्टर के ऊपर है। क्वेश्चन ऐसे बनते हैं क्योंकि ऐसे क्वेश्चन में आपको दिमाग लगाना पड़ता है। आपके पास एलिमेंट कौन कौन से, बोरॉन भी है, एल्यूमिनियम भी है, मैग्नीशियम भी है और पोटेशियम भी है। अगर आप बात करेंगे कि यार कौन से पीरियड में कौन सा है, तो आप हिसाब लगाओ, बोरॉन जो है ये सेकंड पीरियड में है और ये थर्टीन ग्रुप में है बोरॉन। अगर बात करोगे आप एल्यूमिनियम की, तो बोरॉन के नीचे एल्यूमिनियम आता, बोरॉन एल्यूमिनियम, तो ये तीसरे पीरियड में आ जाएगा। सॉरी पीरियड इसका थ्री है, लेकिन मैं पीरियड की बात नहीं कर रहा हूँ, चलो पीरियड की बात भी ना करो, ऐसे देख लो। बोरोन के नीचे एल्यूमिनियम, उसके बाद में मैग्नीशियम, पोटेशियम, अरे वाह। अब आपके पास है hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, कुछ इस, ये फर्स्ट ग्रुप है। मैग्नीशियम, मैग्नीज जो आता है, मैग्नीज ये आता है, इसके बाद में ऐसे मैग्नीज। अब आपको पता है मैग्नीज और ये बोरोन एल्यूमिनियम इस तरह से लिख दो, बोरोन और एल्यूमिनियम इस तरह से, लो भाई लो, ये हो गया, ठीक है भाई। अब आपके सामने ये आ चुका है, लिथियम के बाद बेरिलियम लिख दो, ये हो चुका है। एलिमेंट जो पिक किए गए हैं वो किया गया है, एक तो ये वाला, एक ये वाला और दो ये एलिमेंट पिक किए गए हैं। अब आपको पता है लेफ्ट से राइट जाने पर, एक ही पीरियड में लेफ्ट से राइट जाने पर मेटेलिक करेक्टर घटता है, ऊपर से नीचे जाने पर मेटेलिक करेक्टर बढ़ता है। तो ग्रुप में ऊपर से नीचे जाने पर मेटेलिक करेक्टर बढ़ेगा। अगर आप देखेंगे पोटेशियम एक ऐसा एलिमेंट है जो तीसरे पीरियड में है, और पोटेशियम जो है, पोटेशियम तीसरे पीरियड में है, बोरोन ये दूसरे पीरियड में है, एल्यूमिनियम तीसरे पीरियड में है। तो यहाँ पर ना, सॉरी, पोटेशियम जो है ये चौथे पीरियड में है, क्योंकि पोटेशियम के बाद कैल्शियम आ जाता है, तो ये चौथे पीरियड में है, क्योंकि पहले पीरियड में हाइड्रोजन है, दूसरे पीरियड में लिथियम है, तीसरे चौथे पीरियड में पोटेशियम है। तो पोटेशियम सबसे नीचे है, अगर पीरियड के हिसाब से देखें तो पोटेशियम सबसे नीचे है, तो सबसे ज़्यादा कंडक्टिंग नेचर पोटेशियम का ही होगा, तो सबसे ज़्यादा है पोटेशियम का। फिर पोटेशियम के बाद अगर आप बात करोगे मैग्नीज, अब देखो इन तीनों को देखो तो आपको पता राइट से लेफ्ट की तरफ को जाते हैं तो मेटेलिक करेक्टर घटता है। तो मैग्नीज और एल्यूमिनियम में अगर मैग्नीशियम एल्यूमिनियम में, सॉरी मैग्नीशियम, मैग्नीशियम एल्यूमिनियम में ज़्यादा अगर मेटेलिक देखोगे तो आप देखेंगे मैग्नीशियम को। क्यों मैग्नीशियम को? क्यों? क्योंकि लेफ्ट से राइट जाने पर मेटेलिक करेक्टर घटता है, तो कहीं ना कहीं मैग्नीशियम से ज़्यादा कंडक्टिंग नेचर का नहीं होगा एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम ज़्यादा कंडक्टिंग है। जब मैग्नीशियम ज़्यादा कंडक्टिंग है तो पोटेशियम के बाद रहेगा मैग्नीशियम। अब रही बात इन दोनों में, जाहिर सी बात है एक ही ग्रुप के एलिमेंट है, तो एल्यूमिनियम ज़्यादा कंडक्टिंग नेचर शो करेगा as compare to the boron. तो देख लो कहाँ पर ये ऑर्डर दिखाई दे रहा है, वही इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। हालांकि सिर्फ पोटेशियम से भी आंसर ठीक हो सकता है। देख लो इन चारों एलिमेंट में सबसे ज़्यादा पीरियड में कौन सा है, तो आपने देखा पोटेशियम है। अब देखो पोटेशियम की लोकेशन कहाँ पर है भाई, देखो फर्स्ट ग्रुप के अंदर दे रखा, तो सबसे ज़्यादा मेटालिक नेचर का यही होगा।